इस वीडियो में सॉल्व करेंगे questions from 1 to 8 find each of the following products तो हम यहाँ पर product find करना है तो यहाँ पर समझे का ध्यान से some steps हैं जो आप follow करेंगे तो बिल्कुल ही आप mistake नहीं करेंगे सबसे पहले आपको जो जिनका product निकाला रहता है उनका sign देखना होता है मतलब sign दोनों के दिख positive है मतलब कि पहले आप sign को multiply करेंगे और उसके बाद numerical values जो होते हैं means constants उनको multiply करेंगे उसके बाद variables पर आते हैं और variables को multiply करने का तरीका यह है जो exponent true आप पढ़े होंगे उसके हिसाब से मतलब कि यहाँ पर देखिए variables जो multiply करेंगे तो किवह लाइक जो variables होंगे उनको ही एक साथ हम merge करेंगे ठीक है क्योंकि हमारे पास formula जो है वो आपका जानते हैं a to the power m multiplied by a to the power n यदि ऐसा रहेगा तभी हम इसको add कर पाएंगे means a to the power m plus n लिख सकते हैं इसी formula का हम use करेंगे mostly इन सभी questions में चलिए हम solve करते हैं one by one first question 5x square multiplied by 4x cube यहाँ पर क्या करेंगे पहले आप देखेंगे sign क्या है दूनों का sign positive है कोई दिकता नहीं positive positive भी होता है तो हमें कुछ नहीं कर सोचना अब अब numerical value में देखें क्या क्या है 5f4 है तो इनको multiply पहले करेंगे तो 5f4 जा तो एक बार एक और step दिख लेते हैं हम एक बार आप दिखाने के लिए 5 into 4 करेंगे उसके बाद variables देखें यहाँ पर x square है यहाँ पर x cube है means x x same है तो base आप करेंदी same रहेगा तो बस आप क्या करेंगा x to the power 2 multiplied by x का power 3 यहाँ पर आप क्या करेंगे अब 5,4 जा 20 हो जाएगा यह आपका numerical value और यहाँ पर दिखें x base same है तो आप powers को add कर देंगे means x to the power 2 plus 3 हो जाएगा and यह आपका result देगा 20 x to the power 5 so this is your answer for this question second one minus 3a square multiplied by 4b to the power 4 यहाँ भी आपको पहले देखना है sign क्या है देखें हाँ यह minus से यहाँ plus है ठीक है तो sign को multiply पहले करना है तो minus plus minus ही होगा उके इसको बाद numerical value को multiply करना है 3,4 जा 12 now a square and b square देखें हाँ base अलग-अलग है तो variables बिलकुल अलग है so इनको आप multiply नहीं कर सकते तो इनको one after another आप ऐसे ही put कर देंगे and this is your answer ठीक है next यहाँ पर दिखें sign negative है यहाँ और इसमें भी negative है so minus minus क्या हो जाएगा multiply करने पर plus हो जाता है so यहाँ plus हो जाएगा तो हम नहीं रख रहा है उसको क्योंकि plus क्यों रखना okay 5,3,5 15 हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा 15 numerical variable का multiplication constants का उसको से variable एक साथ कर लेंगे x multiplied by x square यहाँ पर into y into y into z तो अके लिए है तो जी हम ऐसे रख देंगे अब इनको multiply करेंगे तो यह आपको 15 तो मिल चुका है constants का multiplication और यहाँ हो जाएगा देखे x cube यहाँ power है 1 और यह दोनों add हो जाएगे अब y square मिल जाएगा क्योंकि यहाँ पर 1 है power यहाँ पर 1 है तो दोनों add कर देंगे और g as it is उतार देंगे तो यह आपका answer है for the third one ना तो fourth part देखिए 1 upon 2 x y multiplied by 2 upon 3 x square y z square यहाँ पर ध्यान देने माली बात यह है कि जो variables होंगे वो numerical value में sorry numerator में multiplied ड़ाते हैं यह आपको ध्यान रखना चाहिए तो यहाँ पर हम पहले जो fractions हैं उनको multiply कर लेंगे तो यहाँ पर हम निख लेते हैं 1 by 2 multiplied by 2 upon 3 1 bracket now x into x square को हम एक साथ करेंगे क्योंकि इनका variables equal है यहाँ पर देखिए y into y करेंगे y into y और and g square यहाँ पर और कोई term नहीं है so अब ध्यान देज़ेगा है 1 by 2 में में बात बाते हैं 2 by 3 तो actually आप numerator से denominator कटा सकते हैं तो 2 और यहाँ पर कट जाएगा 2 1 into 1 1 ही मिलेगा 1 अपान यह हो जाएगा 3 now x cube y into y y square g square so this is your answer for this fourth part now the fifth part minus 7 upon 5 x y square g multiplied by 13 upon 3 x square y g square so यहाँ पर पहले हम numerical value को मुटला करेंगे so यहाँ negative value है यहाँ positive है तो minus and plus multiply करेंगे तो actually negative हो जाएगा अब हम numerical value को multiply कर लेते हैं तो 7 upon 5 multiplied by 13 upon 3 now x into x square into y square y into g multiplied by g square so अब यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर कोई भी numerator से denominator में कुछ भी कट नहीं सकता है तो directly आप मुटिपलाई कर लेंगे तो minus 13,7,91 upon 5,3,15 so 91 upon 15 is your numerical value and x into x square is x cube so this is your answer for this one now the next part, sixth part minus 24 upon 25 so पहले हम science का multiplication करेंगे तो यहाँ पर दीखेंगे minus है, यहाँ पर minus है so minus minus क्या हो जाएगा? plus हो जाएगा और उसके बाद हम करेंगे numerical value का multiplication क्योंकि दीखेंगे हमने यहाँ यहाँ मैनस मैनस को plus कर लिया था तो plus लिक्रिक जूर्थ नहीं है 9 upon 10 x cube into x is x to the power 4 powers को क्योंब add कर देंगे और कुछ नहीं करना है y यहाँ पर पहले रख लीजिए उसके बाद से g into g square is g cube so यह आपका answer है for the sixth part now the seventh part sine को multiply करेंगे तो यहाँ minus है यहाँ plus है so minus plus multiply करने पर minus होता है so minus हो जाएगा now in bracket multiply by a square into a cube यहाँ को एक साथ रखेंगे मत प्रेट भाई b square into b square into c square को ऐसे रख देंगे अकेले so now यहाँ पर जाएगा minus यहाँ पर हम cancel out कर देंगे numerator में तो 9 बंजा 9 and 9 3 27 होता है so 1 into 1 हो जाएगा 1 upon 3 to 6 okay into करने की उरुद नहीं है यहाँ पर आपली सेथे रखेंगे a square into a cube power square add कर देंगे a to the power मिल जाएगा 5 b to the power 4 and c square so this is your answer for the 7th one now the 8th one and the last one okay द्यान देजेगा यहाँ पर हम पहले sin कुमट प्लाई करेंगे तो minus and plus is minus in bracket 7 अब यहाँ constants कुमट प्लाई करेंगे 7 into 1 upon 4 into x into x square into y into y into g so यहाँ पर योदी मड़िलाई करते हैं आप तो 7 upon 1 लिखना होगा और numerator से numerator में करते हैं denominator का denominator में करते हैं तो 7 into 1 हो जाएगा minus 7 upon 4 x into x square is x cube y into y is y square into g so this is your answer for the 8th one and the last one आपको सुझ में आ गया होगा कैसे में अप्लाई करते हैं तो पहले हम sign को में अप्लाई करते हैं उसके बाद constants को में अप्लाई करते हैं after that जो similar variable होते हैं उनके powers को add करके एक में कर लेते हैं and that's your answer comes okay thank you so much for watching यदि आपकोई भी doubt है तो बिल्कुल आप comment box में लिसकते हैं thanks again bye bye